इस दिवाली गाय के गोबर से बने इको फ्रेंडली गौमे दीपक लक्ष्मी गनेज की मूर्टिया खिलोने लोगों को खूब कर रही है आकर्शी इस बार गौस हिर्जन पंच जन्यम की ओर से प्रकाश परवेवं दीपावली में परंपराओं के साथ साथ परियावरन संदक्षन की भी छलक देखने को मिल रही है दीपावली में परकाश के साथ साथ मिट्टी के दीपक का सोनापन हर गाय के गोबर की सुगंद भी शामिल देखी गई गाहिके गोबर से बने दीपक जब घर की बालकोनी चोखट में अपना प्रकाश फैलाएगी तो देशभक्ती अध्यात्म के साथ साथ फरियावरन संदक्षन का भी संदेश मिलेगा ऐसा ही कार्यकर दिखाया है इंडूश शेकर पांडे, रिशिकान पांडे और निशिकान पांडे ने उन्होंने गोबर से बने दीपक गनेश लक्ष्मी की मूर्ती के अलावे खेई खिलोने तयार खिये हैं अपने शहर स्मार्ट सीटी भागलपूर में पहली बार दिवाली एवं छट महा पर्व के शुब अफसर पर गाय के गोबर से निर्मित इको फ्रेंडी कॉमेडी पार्क अनेको डिजाइन के दीपक गनेश लक्ष्मी की प्रतिमा तोरन द्वारा शुबलाव स्वस्तिक जै में तइयार कर इसे बनाया गया है ने कहा कि प्रधान मंत्री के लोकल पूर्वक कल के तर्शवर मैंने इसे तइयार किया और ये लोगो को काफी आकरशित कर रही है और हमारा बिक्री भी अच्चा हो रहा है याखार ये एक साल से कर रहा हूँ और इसमें कहीं तरहा की चीजों को तयार कर लूँगा आपको बताते चले कि इस बार जहां मिट्टी के दीपक और पानी से जनने वाले दीपक की जहां क्रेश देखी जा रही है वहीं गोवर से बने सामग्रियों की काफी धूम है चर्मकर लोग इसके भी खरीदारी करते दिख रही है सुध गाय के गोवर से निर्मित किया गया है गाय के गोवर से मेरे पास तोरंद्वार है सुब लक्ष्णी है ओम स्वास्तिक है गनेश मूर्थी है दिया अनेक डिजाइन में है और फिलाल 40 प्रोड़क्ट पर हम काम कर रहे है इसके बाद फिर गोवर्क बनाएंगे गोनाइल बनाएंगे फर्स साफ करने के लिए बहुत सारा हम लॉंच करने वाले है अनेक तरह का डिजाइन दिया है मेरे पास शूब लाब है मयूर सूबलाव है लक्षमी गनेश का मूर्ती है गमला है तोरन द्वार है मयूर सूबलाव है इस उपलक्ष में हम ये सब लॉंच किये हैं कितने बर्सों से ये कार्वे कर रहे हैं? अभी तो फिलाल हम एक बर्स से काम करना शुरू किये हैं मेरा नाम इंदु से खरपांडे हुआ ग्राम बात है हम सभी अपने भारत वासियों से आग्रा करते हैं कि दिपावली के सूब अबसर पर गोवर से निर्मित दिपक जलाए और आपने घर को सुद्ध वातावरन करें भारतुर में कैसा रिस्पोंस करें? ठीक ठाक रिस्पोंस में रहा है